जो मैं आज बात करने वाला हूँ ये घर घर की कहानी है। ये हमने इसमें अपने जो relation है, अपने relationship है, वो किस तरीके से इम्प्रूव करके अपनी लाइफ को बढ़िया क्वालिटी लाइफ जी में तब्दील करना है, किस तरीके से हम रह सकते हैं। हाँ हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali आपका अपने यूट्यूब चैनल Property Gurukul में बहुत बहुत स्वागत है। और जो आज का टॉपिक है वो थोड़ा रियल स्टेट से हटके है, एक सामाजिक मुद्दे पे मेरा आपके साथ बात करने को मन था तो मैं उसके ऊपर आपसे बात करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैंने ये लिखा है husband and wife relationship. Husband and wife relationship का मतलब ये है कि हमारे पति पत्नी में संबंध कैसे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये पति और पत्नी दो शब्द हैं। पति और पत्नी का जो यूज़ करते हैं लोग, तो मेरा हिसाब से बिल्कुल गलत यूज़ हो रहा है। पति और पत्नी नहीं होना चाहिए, इन शब्दों का यूज़ नहीं होना चाहिए, इन शब्दों शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए, क्योंकि पति का मतलब होता है मालिक, करोड़पति, उद्योगपति, कोई कारपति, कोई बे मतलब किसी तरीके का पति। पति का मतलब है मालिक होना। यदि एक आदमी उसमें मालिक है तो दूसरा आदमी उसमें गुलाम रहेगा। इसका मतलब पति तो मालिक हो गया और जो wife है उसकी उसकी गुलाम होगी। मतलब उसकी जो उसको बराबर का स्टेटस मिलना चाहिए। इन शब्दों में उसको बराबरता का जो अधिकार है वो इस शब्द में नहीं है। क्यों? ये यदि एक आदमी मालिक है तो दूसरे आदमी को नौकर बनना ही पड़ेगा। सो ये सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आप अपने इन शब्दों के ऊपर कंट्रोल करके, अंकुश लगा के अपने आप को लाइफ पार्टनर के तौर पर कहो तो ज़्यादा बढ़िया है, जीवन साथी को तो और बढ़िया है। तो इस तरीके से आप पहले तो ये आपने पति पत्नी जो शब्द है इसका कोई ना कोई सब्स्टिट्यूट अलग से ढूंढना है। जैसे मैंने जीवन साथी बोला, husband wife बोला, और इसमें हमने और दूसरा English में भी हम बोल मैं बोला था कि लाइफ पार्टनर है। तो इसके बाद बिना फिर हमारे पास जो ज़्यादातर बातें होती हैं जब हम हमारी शादी नई नहीं होती है या होने वाली होती है तो हम रोज़ करते हैं, एक दूसरे से फ़ोन पे बात करते हैं, या जो हमारे टाइम में जब फ़ोन नहीं थे तो एक चिट्ठियाँ लिखते थे कि हम मैं तेरे बिना नहीं रह सकता, तू मेरे बिना नहीं रह सकती, ये ऐसी ऐसी बातें हम लिखते थे। लेडी कहती थी मैं तेरे बिना नहीं रह सकती, तू मेरी ज़िंदगी है, और बंदा कहता था तू मेरी ज़िंदगी है, मैं तेरे बिना नहीं रह सकता। तो क्या ऐसा क्या घटता घटना हो जाती है कि कुछ देर बाद ही ये बदल जाता है डायलॉग कि या तू रहेगा या मैं रहूँगी, या तू रहेगी या मैं रहूँगा। तो मतलब एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। सो सिंपल बात यह है कि हमने इस डायलॉग से बचने के लिए, ये आज के video का टॉपिक है। सो मैं जो जो पॉइंट मेरे के दिमाग में आए मैंने ये बोर्ड पे लिखे हुए हैं और उम्मीद करता हूँ कि ये जो पॉइंट मैंने लिखे हैं आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं ज़रूर काम आएंगे, आपके दोस्तों की ज़िंदगी में, आपके रिश्तेदारों की ज़िंदगी में ज़रूर काम आएंगे। ये video इतनी बढ़िया है कि आप इसको शेयर करने के बिना नहीं रह पाओगे, लाइक करने के बिना नहीं रह, रह पाओगे। और मैंने अगला लिखा है कि शराब का सेवन और पति पत्नी की सोच। इसमें जब कोई आदमी शराब पीता है तो उसमें पत्नी क्या सोचती है और पति क्या सोचता है, क्योंकि झगड़े का कारण क्या है? झगड़े का कारण तो सिर्फ यही है कि हमारी सोच ही मैच नहीं करती। वो कुछ कहना कह रहे हैं, मतलब पत्नी कुछ कह रही है और पति कुछ सुन रहा है। इसमें शराब का सेवन और पत्नी की सोच, पत्नी की सोच बड़ी पॉजिटिव है कि मैं वो कहीं ना कहीं सिक्योरिटी मतलब को लेकर चिंतित है कि आदमी मेरा भाई, मेरा husband है, ये शराब पी रहा है, ये खर्चे भी फालतू कर रहा है और अपनी सेहत भी बिगाड़ रहा है, और यदि इसकी सेहत बिगड़ जाएगी, इसको कुछ हो गया तो मेरा क्या बनेगा, मेरे बच्चों का क्या बनेगा। ये उसकी सोच है, पत्नी की सोच है ये। लेकिन husband क्या सोच रहा है कि मैं कमा मैं कमाता हूँ, मैं ब्रेड अर्नर हूँ, मैं घर का खर्चा चलाता हूँ और ये मेरे को क्यों रोकती है, मैं इसके बाप की थोड़ी पीता हूँ। ये जो झगड़े के कारण ये बन जाता है। दोस्तों, हमने wife की भावना भी समझनी है और wife को भी थोड़ा समझना है कि उस बंदे को, सामने वाले बंदे को, अपने husband को किस तरीके से हैंडल करना है। यदि वो शराब पी के रात को आ जाता है तो कई औरतें मैंने देखा रात को ही लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है और मारपीट भी शुरू हो जाती है। उसमें बच्चे जो होते हैं उनके उनके ऊपर बुरा असर पड़ता है। सो हमने, मेरी जो बहनें हैं ये, उनको भी कहना चाहता हूँ कि यदि आपका husband शराब पी के आ गया तो आप उसके साथ तुरंत ही लड़ने का मूड ना बनाओ, उसको खाना दे दो और उसको सुला दो। जब सुबह होगी आप उसके साथ बात करोगे तो वो बात सुनने के मूड में होगा। रात को तो वो पहले ही अपनी अपना दिमाग ख़राब करके आया, शराब पी के आया, तो शराब पीते पीते उसने अपना दिमाग ख़राब कर लिया और ऊपर से आपने आके कुछ ऐसी बात कह दी तो आपकी लड़ाई होनी तय है। तो इस इस बात से बचने के लिए हमने इस बात का ध्यान रखना है कि husband के तौर पर हमने ये सोचना है कि इसकी सोच मेरी शराब को लेके नहीं है, मतलब इस ये मेरे को डोमिनेट नहीं करना चाहती, ये कहीं ना कहीं चिंतित है बच्चों की लाइफ लेके, बच्चों की पढ़ाई के लिए लेके, मेरी सेहत के लिए लेके। यदि हम इस तरीके की सोच अपनी बदल लेंगे तो हमारे में झगड़ा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। सो मैंने आगे लिखा emotionless is equal to motionless. मैं हमेशा कहता हूँ real estate business करते हुए या कोई और बिजनेस करते हुए आपकी इमोशंस प्रोफेशन से अलग होनी चाहिए। मतलब इमोशनल पार्ट है जो व्यापार करते समय उसका कोई रोल नहीं है, और जो आदमी व्यापार में इमोशनल रहता है वो आदमी हमेशा नुकसान ही करवाता है। लेकिन ये फैमिली मैटर है, इसमें मैंने लिखा emotionless is equal to motionless. जो आदमी इमोशंस नहीं है जिसके परिवार के लिए, वो आदमी मोशनलेस का मतलब डेड है। वो वो आदमी को मैं आदमी नहीं मानता, जीवित मतलब जीवित आदमी नहीं, जीवंत प्राणी नहीं मानता उसको, उस वो आदमी कहीं ना कहीं डेड है।
Understand the feelings of each other. अब सोचने वाली बात यह है, husband wife मतलब दोनों घर में रह रहे हैं, husband है ड्यूटी करके आ रहा है, अपने काम से आ रहा है, और wife का फ़र्ज बनता है कि उसको जब वो आता है दरवाज़ा खोले, स्माइल दे, उसको पानी पिलाए और कोई बात करे। और कई बार बाहर की टेंशन भी होती है, घर वाला चुप रहना चाहता है, घर वाला अंदर बैठना चाहता है, लेकिन घर वाली है उसको आके उसको मतलब सवाल के ऊपर सवाल करी जाएगी कि ये क्या है, ये क्या है, वो नहीं करना चाहिए। हमें इस इन बातों का ध्यान रखना है। यदि वो चुप है तो उसको ऑब्जर्व करो, क्या कर रहा है वो, क्यों कर रहा है। यदि वो चुप है तो चुप रहो आप दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, उसके बाद अपने आप ही आप, आपकी बात सुनना शुरू कर देगा। कई बार वैसे ही दिमाग खराब हुआ होता है काम में जाके। तो हमने जो यदि वो wife है जो, तो उसके साथ ज़्यादा मतलब उसको कन्वर्सेशन में पड़ जाएगी और मतलब आर्गूमेंट में पड़ जाएगी, तो वहाँ भी एक दूसरे को वो समझने के बजाय लड़ना शुरू कर देंगे। wife कहती है तो मेरे मेरे तरफ ध्यान नहीं देते, husband कहता है मैं थोड़ा सा मेरे मैं थोड़ा मेरा मन है कि मैं थोड़ा रेस्ट कर लूँ और तू मेरे को रेस्ट नहीं करने देती, चौबीस घंटे चाँ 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 करती रहती। तो इन बातों का अपनी ध्यान रखना है। जब कोई ऐसी बात आती है तो इमोशंस का ध्यान रखना है, हमने अंडरस्टैंडिंग द फीलिंग्स, दू एक दूसरे की फीलिंग का भी ध्यान रखना है ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग लेवल बढ़ जाए और हमारे में झगड़ा होने का कोई भी कारण ना बने। ये मैंने एक, एक पाँच नंबर पे लिखा है, wife समझदार है परंतु अकल की कमी है। ये मैंने लिखा, मैंने ये मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल है, हमारे साथ कोई मेरा कुलीग था, उसका शादी हुई, नई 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 शादी हुई, तो मैंने हमने वैसे जैसे एक दिन बैठे बैठे पूछने लग गए उसको, हम पार्टी कर रहे थे कहीं बैठे बैठे, उसकी wife मायके गई हुई थी, तो उससे पूछने लगे कि कैसे है भाई, भाभी जी का स्वभाव कैसे है, किस तरीके है। वो कहता मेरी wife समझदार बहुत है परंतु उसमें अकल की कमी है। हमने कहा यार ये तो कंट्राडिक्टरी अपना स्टेटमेंट है, ये जो समझदार है उसमें अकल की कमी कैसे होगी। कहता मैं बताता हूँ, अकल समझदार इसलिए है कि वो अच्छे घर से आई है, मेरी जो सैलरी है बहुत कम है, जहाँ से वो आई है, जिस तरीके से उसका पालन पोषण हुआ, मैं मतलब उससे फाइनेंशियली मतलब थोड़ा सा उसके परिवार के साथ मैच नहीं करता, लेकिन उसने कभी भी मेरे को नहीं कहा कि मेरे को ये चीज़ लेके दो, ये चीज़ लेके दो, ये लेके दो। तो हमने कहा फिर अकल वाली क्या बात होगी, ये तो समझदारी वाली। कहता अकल वाली बात यह है कि मैं जब ऑफिस से घर जाता हूँ, पाँच बजे मेरी कोई छुट्टी होती है और पाँच बज के दस मिनट पे मैं घर पहुँच जाता हूँ। जिस दिन मैं साढ़े पाँच बजे पहुँच गया तो उसने बिना कोई बात किए मुंह फुला लेना है और बातें सुनानी शुरू कर देनी है। तो वो कहता है चाहे मेरा जेन्युइन प्रॉब्लम क्यों ना हो, मेरा स्कूटर ही क्यों ना पंचर हो गया हो, या मेरे को कोई और परेशानी क्यों ना हो, उसने मेरी परेशानी नहीं समझनी, सीधा ही जाके लड़ाई वाले पॉइंट के ऊपर आ जाना है। तो मैंने कहा यार ये बात तो बिल्कुल ठीक है आपकी, हमारे जो बंदे पार्टी कर रहे तो सभी ने कहा कि यार ये पॉइंट तो नहीं होना चाहिए। तो मैं ऐसी लेडीज़ जो इस प्रोग्राम को देख रही हैं उनको भी मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि यदि आप इस तरीके की गलती करनी छोड़ देंगे तो आपकी लाइफ है जो बहुत ही बेटर होने वाली है। सो दोस्तों इसके बाद फिर मैंने लिखा है बहस में हारना अच्छा है, क्योंकि जब husband wife की बहस हो जाती है या किसी हम अपने दोस्तों में बहस हो जाती है, मैंने ये सुना है कि बहस में हम जीत ही जाते हैं लेकिन हम अपना दोस्त गवा लेते हैं। इसी तरीके से मैं husband wife की बहस में, यदि husband wife की आपस में क्या परिवार की क्या लड़ाई है यार, अपना सुबह लड़े शाम को फिर इकट्ठे हो गए, तो इसमें बहस करने की ज़रूरत नहीं। यदि बहस में मैं हार भी जाता हूँ तो इंटरनली मैं अपनी पीस ऑफ माइंड कितना मेंटेन कर गया और मैं wife के साथ मेरे relation कितने बढ़िया हो जाएंगे। सो बहस में हारना ही अच्छा है, अपनों के लिए हारना ही अपनी जीत है। सो इस बात का भी हम ध्यान रख सकते हैं। फिर जब मैंने एक और चीज़ नोट की इसमें, I love you, you are my backbone. जब सुबह हम उठते हैं तो यदि हम अपनी wife को ये बोल शब्द बोल सकें, I love you, you are my backbone, अपनी wife अपने husband को इस, ये शब्द बोल सके कि I love you, you are my backbone, तो इससे आपके relation में मधुरता आती है, बहुत ज़बरदस्त आपके relation जो हैं सुधर जाएंगे। लेकिन ये शब्द थोड़ा सा मतलब कहना मुश्किल लगता है, परंतु जो थोड़ा प्रैक्टिस करेगा तो वो ये शब्द कहने में कामयाब हो जाएगा और उनका दिन, गारंटी है इस बात की कि उनका दिन बहुत अच्छा शुरू होगा और बहुत अच्छा ही बीतेगा। सो आगे ये जो मैं अगला लिख रहा हूँ, गुस्सा जल्दी ख़त्म करो। कई बार husband wife में झगड़ा हो जाता है और वो आपस में बोलते नहीं है, दो दो तीन तीन दिन, चार चार दिन खाना नहीं खाना, ये करना है। उसका जो प्रभाव है तुम्हारी फैमिली लाइफ पर पड़ता है, तुम्हारे बच्चों पर पड़ता है। यदि आप जॉइंट फैमिली में रह रहे हो, अपने माँ बाप पर भी पड़ता है। तो आप, क्योंकि आप कहीं जाने वाले नहीं हो, husband wife की लड़ाई है, क्या किस चीज़ की लड़ाई है, अभी लड़ाई हुई है और शाम को ठीक हो जाएंगे, दो दिन बाद भी ठीक होना। इसको कोशिश करो जितनी जल्दी आप गुस्सा ख़त्म कर लो और आप अपने relation उसी तरीके से दोबारा बना लो, स्माइल कर दो एक दूसरे को, तो ये झगड़े सारे के सारे ही ख़त्म हो जाएंगे। अगला ही मैंने इसमें नौवां पॉइंट मैंने लिखा, अचीवमेंट क्रेडिट है, जो अचीवमेंट्स जो हम परिवार में करते हैं, तो लोगों को आदत है, बंदों को भी आदत है, मतलब मेल जो घर में मेंबर है वो मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, husband ये है ये बताता है कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर, नहीं यार तू अकेला कुछ नहीं कर सकता था, जब तक तेरी शादी नहीं हुई थी तूने कितना कितना मतलब वो कर लिया अपने ऊपर, कितना मतलब तुमने धन का कुबेर इकट्ठा कर लिया, नहीं करा। जब भी आप ऐसी बात करो कि ये कहो भी कि हमने इस तरीके से कर लिया, इकट्ठे होकर काम कर लिया, मतलब हमेशा टीम वर्क में अपना योगदान रहता है। टीम वर्क का नाम लोगे तो वो दूसरे भी अपने relation में बहुत बढ़िया रहेंगे उनके साथ, wife भी आपकी खुश रहेगी। आपका यदि आप wife के तौर पर ये कहते हो कि मैं ये कर रही हूँ, मैं वो कर रही हूँ, उसमें भी आपकी ईगो है, ईगो को छोड़ देना है। इसको जो भी क्रेडिट आता है, अच्छी चीज़ का जो भी क्रेडिट आता है वो अपने सब सभी ने लेना है, सभी को देना है कि मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता या कर सकती। ये जो आज यहाँ तक हम पहुँचे हैं मेरी wife की वजह से या मेरे husband की वजह से पहुँचे। सो दोस्तों ये छोटे छोटे टॉपिक थे, छोटी छोटी बातें थी जो मेरे दिमाग में आ रही थी, तो मैंने ये ज़रूर सोचा कि आपके साथ ये बातें ज़रूर शेयर की जाएँ, क्योंकि घरों में टेंशन है, स्ट्रेस है, कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम में चल रहा है, कोई किसी तरीके की प्रॉब्लम है, किसी को रोजगार की प्रॉब्लम है, हर घरों में टेंशन है। लेकिन ये टेंशन होने का मतलब ये नहीं कि हम अपनी ज़िंदगी नर्क बना लें। सो मैंने ये मेरे दिमाग में आई थी बात कि मेरे पास ये सुजेशन है जो कुछ हद तक मैंने अपनी ज़िंदगी में भी लागू किए हैं। मैं सारे तो नहीं मैं भी कर पाया, लेकिन कुछ लग, लागू किए हैं और लागू करने से लाइफ बेहतर हुई है। सो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि यदि आप इन पॉइंट्स को, नौ पॉइंट्स को अपनी ज़िंदगी में उतार लोगे तो आपका जो relationship है वो बेटर हो जाएगा, आपकी लाइफ है जो क्वालिटी लाइफ हो जाएगी। हाँ दोस्तों, जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो और वीडियो अच्छी लगे लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि इस वीडियो का मैसेज लोगों तक चला जा सके। आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, आप नए टॉपिक पर कोई वीडियो चाहते हो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। सो दोस्तों, मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखो, मिलकर आगे बढ़ो, पढ़ो और आगे बढ़ो, फैमिली के साथ आगे बढ़ो, टीम के साथ आगे बढ़ो। अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता। Thank you very much. मिलता हूँ जल्दी नए टॉपिक के साथ।